रॉकेट गर्ल्स ने बनाया इतिहास, नॉर्थ ईस्ट के ऑल गर्ल बैंड ने दिखाया दम, कर्तव्य पथ पर नारी शक्ति का पराक्रम। गणतंत्र दिवस परेड का आयोजन कर्तव्य पथ पर हो रहा है, जहाँ देश की बेटियों ने अपने पराक्रम का परिचय दिया है। देश आज 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के जश्न में डूबा हुआ है। कर्तव्य पथ पर न सिर्फ दुनिया भारत की ताकत को देख रही है, बल्कि वो नारी शक्ति के पराक्रम की भी गवाह बनी है। पहली बार कर्तव्य पथ पर आर्म्ड फोर्स मेडिकल सर्विस की एक महिला टुकड़ी ने मार्च किया। पहली बार महिलाओं की त्रिसेवा टुकड़ी ने भी परेड में हिस्सा लिया। गणतंत्र दिवस के मौके पर नॉर्थ ईस्ट की 45 लड़कियों के एक बैंड ने भी पहली बार कर्तव्य पथ पर मार्च किया। इस बैंड ने पहली बार राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी गणतंत्र दिवस शिविर में भाग लिया। बैंड में शामिल लड़कियों की उम्र 13 से 15 साल की थी। इस बैंड ने कर्तव्य पथ पर पूर्वोत्तर की सांस्कृतिक विरासत का प्रतिनिधित्व किया। बैंड सारे जहां से अच्छा की धुन बजाते हुए कर्तव्य पथ पर मार्च करते हुए गुजरा। इस बैंड में कोहिमा और गुवाहाटी के स्कूलों की छात्राएँ शामिल थीं। कोहिमा कैडेट्स एक नागालैंड गर्ल्स बटालियन एनसीसी, जबकि गुवाहाटी कैडेट्स एक असम बटालियन एनसीसी से थीं। महिलाओं की त्रिसेवा टुकड़ी ने किया मार्च। पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस इसलिए भी काफ़ी खास है क्योंकि इस साल कर्तव्य पथ पर नारी शक्ति का पराक्रम देखने को मिला है। कर्तव्य पथ पर पहली बार आर्म्ड फोर्स मेडिकल सर्विस की एक पूर्ण महिला टुकड़ी ने मार्च किया। इसका नेतृत्व मेजर सृष्टि खुल्लर ने किया। इस टुकड़ी में आर्मी डेंटल कोर से कैप्टन अंबा सामंत, भारतीय नौसेना से सर्जन लेफ्टिनेंट कंचना, भारतीय वायुसेना से फ्लाइट लेफ्टिनेंट दिव्या प्रिया शामिल थीं। गणतंत्र दिवस परेड में पहली बार महिलाओं की त्रिसेवा टुकड़ी भी हिस्सा बनी। मिलिट्री पुलिस की कैप्टन संध्या ने इसका नेतृत्व किया। इसमें अग्निवीर और सेना के सदस्य शामिल थे। इसमें 148 महिला जवान शामिल थीं। सीआरपीएफ, आईटीबीपी महिला जवानों ने दिखाया दम। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बस सीआरपीएफ के महिला बैंड ने भी कर्तव्य पथ पर मार्च किया। इस बैंड ने देश के हैं हम रक्षक धुन को बजाते हुए परेड में मार्च किया। सीआरपीएफ की महिला बैंड का नेतृत्व कांस्टेबल सोसा अल्पा बेन कर रही थीं। इसके बाद सीआरपीएफ का महिला मार्च का दस्ता सलामी मंच के सामने सैल्यूट करते हुए गुजरा। इसे peace keeper of the nation के नाम से जाना जाता है। इसका नेतृत्व दो बटालियन विशाखापट्टनम की असिस्टेंट कमांडेंट मेघा नायर ने किया। आईटीबीपी मार्चिंग दस्ता का नेतृत्व असिस्टेंट कमांडेंट मोनिया शर्मा ने किया। इस गौरवशाली टुकड़ी में तीन अधीनस्थ अधिकारी और 144 अलग अलग रैंक की महिला जवान भी शामिल रहीं। बीएसएफ महिला ब्रास बैंड ने किया नारी शक्ति का प्रदर्शन। कर्तव्य पथ पर पहली बार बीएसएफ महिला ब्रास बैंड ने किया नारी शक्ति का प्रदर्शन। कर्तव्य पथ पर पहली बार बीएसएफ महिला ब्रास बैंड ने भी हिस्सा लिया। सीमा सुरक्षा बल की महिला टुकड़ी नारी शक्ति का प्रदर्शन किया। इसका नेतृत्व सूबेदार इंस्पेक्टर श्वेता सिंह ने किया। इस बैंड ने भारत के जवान धुन को बजाया। दिल्ली पुलिस की ऑल वुमेन बैंड ने भी पहली बार गणतंत्र दिवस परेड में भाग लिया और इसका नेतृत्व band master sub inspector Ruangnuo Kense ने किया।